हेलो फ्रेंड, मैं Vanita's Makeover से रोहित और आज मैं आपको wella का silk treat करके दिखाने जा रहा हूँ। सो आप देखिए, स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा मैं आपको। अभी हम Head wash कर रहे हैं। Head wash अच्छे से करना है, बहुत अच्छे से, कि कोई ऑयल, कई बार ऑयली होते हैं हमारे हेयर, वो रिमूव हो जाए अच्छे से, क्लीन हो जाए बाल हमारे। और टू टाइम शैम्पू लगा दीजिए। अगर वन टाइम में आपको लगता है क्लीन नहीं हो रहा है तो आप टू टाइम शैम्पू कर लो। अभी हमारा शैम्पू हो गया है, ऑलमोस्ट डन होने वाला है। और अब हम करेंगे ड्रायर, जो कि सबसे मेन पार्ट है। हंड्रेड परसेंट ड्राई करना है बालों को हमने, बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे, गिल्ला ना रहे बाल। ड्राई हो गया हमारे बाल। अब हम शुरू करेंगे एप्लीकेशन। सबसे पहले हम टेंगल फ्री करेंगे। टेंगल फ्री करने के बाद सेक्शन निकालेंगे। सेक्शन निकालने के बाद सेक्शन निकालने के बाद अब हम पतले पतले सेक्शन लेंगे और हम एप्लीकेशन शुरू करेंगे। रूट्स को याद रखना है कि रूट्स में हमने नहीं लगाना है बिल्कुल भी। रूट से हम थोड़ा सा छोड़ के और हम एप्लीकेशन करेंगे। देखते जाइए जैसे मैं कर रहा हूँ, सेम टू सेम ऐसे ही करना है। ना बहुत थिक सेक्शन लेना है, ना बहुत थिन लेना है, ठीक ठीक लेना है। और अच्छे से मल्सीफाई करना है, अच्छे से, बढ़िया तरीके से, बिल्कुल, ताकि अच्छे से सारे बालों में प्रोडक्ट अच्छे से लग जाए। नहीं तो कई बार ये अच्छे से मल्सीफाई करके अगर हम नहीं लगाते हैं तो वो रह जाता है, जब रिजल्ट हमारा उतना अच्छा नहीं आता है। सो अच्छे से लगाना है, मल्सीफाई करना है, जैसे जैसे कर रहा हूँ, ये देखिए।
कॉम करेंगे, फिर से लगाएंगे। ये देखिए, टाइमिंग का बहुत ध्यान रखना है आपने, थोड़ा सा स्पीड भी रखना है। ये नहीं कि हाँ बस लगे हैं तो लगे ही हैं, थोड़ा जल्दी करना है। चारों तरफ लगाना है बालों में अच्छे से। पूरे बालों में ऐसे ही बल्सिफाई करके हम एप्लीकेशन करेंगे। काम करते टाइम ओवर एक्साइटेड बिल्कुल नहीं होना है, बहुत अच्छे से करना है क्योंकि हम केमिकल जॉब कर रहे हैं और हमें बिल्कुल ध्यान रखना है बालों का। ये सोचना है कि हमारे बाल हैं ये, जैसे हम अपने बालों की केयर करते हैं, देखभाल करते हैं, वैसे हमें क्लाइंट के बालों के बारे में भी सोचना है और उसी तरह से काम करना है कि कोई भी गलती ना हो और कोई भी क्लाइंट का हेयर लॉस ना हो। और ये जो हमारे क्लाइंट हैं इनका नाम है मुस्कान।
wella का silk treat है ये, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये, और मैं रेकमेंड करूँगा कि आगे कोई भी कराए, जो भी वीडियो देखता है, अगर कराने का कभी उनका मन होता है कि हाँ हमने अपने बालों को straight कराना है, तो I think Rebounding smoothening से बेस्ट है ये। लेस केमिकल होता है इसमें, होता है इसमें भी, बट थोड़ा लेस केमिकल होता है ये। और रिजल्ट इसका बहुत अच्छा होता है, नेचुरल रिजल्ट बड़ा अच्छा है इसका। फोकस straight नहीं होता है ये बिल्कुल, कि बाल चिपक जाएं बिल्कुल। फ्रंट में हमें बहुत ध्यान से एप्लीकेशन करना होता है, क्योंकि फ्रंट के साइड में छोटे छोटे बाल भी होते हैं और बहुत अच्छे से एप्लीकेशन करना है। और इस तरह आपने पीछे को लेके जाना है, साइडों में नहीं लगाना है बिल्कुल भी। एंड तक क्रीम लगाना है, अच्छे से मल्सीफाई करनी है। बालों को, बाल को ज़्यादा मोड़ना तोड़ना नहीं है इधर उधर ऐसे, और ना ज़्यादा खींचना है। एप्लीकेशन के बाद अब हम बॉन्ड चेक करेंगे, और वो आप बहुत ध्यान से देखना कि बॉन्ड्स कैसे चेक करते हैं। एक तो हम नोट बना के करते हैं, ये मैंने बनाया, खींचा उसको, और ये देखिए खींचने के बाद भी अगर नोट आपका लूज हो जाता है, खुल जाता है, तो समझ लो आपके बॉन्ड ब्रेक नहीं हुए हैं, थोड़ा सा आप रुक सकते हैं। लेकिन हर पाँच सात मिनट के बाद आपको बॉन्ड चेक करना है, ये बहुत ज़रूरी है। एंड्स के बालों में भी, रूट्स से भी और मिड से भी, और चारों तरफ चेक करना है। ये नहीं कि आपने सिर्फ एक साइड चेक किया और आपने जज कर लिया कि चारों तरफ हो गया है। ये देखिए फ्रंट में चेक कर रहा हूँ मैं, ये देखिए नोट्स अगर ढीला हो गया तो आप ये समझ लीजिए कि आपके अभी बॉन्ड ब्रेक नहीं हुए।
और अब हम Head wash कर देंगे। फर्स्ट वॉश है ये क्रीम लगाने का, हमने क्रीम लगाया था फर्स्ट क्रीम, उसको हम वॉश कर रहे हैं। क्रीम वाले जो हमारे हेयर हैं जो हम अभी वॉश कर रहे हैं, इसको बहुत अच्छे से वॉश करना है, बहुत अच्छे से वॉश करना है, इसको अच्छे से मल्सीफाई करते जाना है और वॉश करना है इसको। देखिए जैसे हो रहा है वॉश, ऐसे ही, जल्दबाजी नहीं करनी है बिल्कुल भी। वॉश करने के बाद टैंगल फ्री करेंगे हम अपने बालों को। टैंगल फ्री करने के बाद ड्रायर हो रहा है, अभी ड्रायर करना है। हंड्रेड परसेंट आपने ड्रायर करना है, बिल्कुल सुखाना है बालों को, ड्राई कर देना है। हंड्रेड परसेंट ड्राई होने के बाद हम ब्लो ड्रायर करेंगे इसको अच्छे से। बाल ड्राई हो जाते हैं उसके बाद ब्लो ड्रायर करेंगे। ब्लो ड्रायर इसलिए करेंगे क्योंकि जब हम आयरन करते हैं तो हमें बालों को ज़्यादा खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और जब भी आप कहीं से भी कराओ, आप ब्लो ड्रायर के बाद ही आयरन कराना कराइए आप। देखिए कितनी बढ़िया लुक आ रही है, फिनिशिंग। आयरन शुरू कर रहे हैं अब हम।
जब भी हम आयरन करेंगे, मैं आपको एक बात बता दूं कि बहुत ज़्यादा नहीं खींचना है बालों को। कई लोग होते हैं बहुत खींचते हैं और वो क्लाइंट का दो दिन हेड पेन होता है। तो ब्लो ड्राई करने के बाद आप बहुत आराम से बालों को आयरन करना है और कोशिश कीजिए कि कम से कम खींचे बाल, क्योंकि क्लाइंट को कभी पेन नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। आप देख रहे हैं जैसे, और आयरन को सीधे लेके जाना है बिल्कुल, आयरन को मोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना है। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में, सेम टू सेम ऐसे ही लेके जाना है आयरन को। ये देखिए, ये देखिए, आप जब भी करें तो इसी तरह आयरन करना होता है। मेरा ये जो आयरन है ये आइकोनिक का है। आयरन करने के बाद अब हम न्यूट्रलाइज़र एप्लीकेशन करेंगे। आप देख सकते हैं आयरन हो गया कंप्लीट हमारा। अब हम न्यूट्रलाइज़र की एप्लीकेशन करेंगे और न्यूट्रलाइज़र जब भी आप एप्लीकेशन करो तो फटाफट एप्लीकेशन करना है, जल्दी से जल्दी। और इसकी जो टाइमिंग है वो फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स हार्डली रखना है। वो बालों का टेक्सचर जैसा है उसके हिसाब से रखना है। अगर बहुत फाइन हेयर हैं तो आप टेन टू फिफ्टीन मिनट्स रख सकते हैं। अगर थिक हेयर हैं, मोटे बाल हैं, तो आप ट्वेंटी मिनट्स तक रख सकते हैं। कंडीशन डिपेंड करता है बालों की कैसी है। अच्छे से मल्सीफाई करना है कि पूरे बालों में अच्छे से लगे, और ये इस तरह रखना है। क्लाइंट्स को बोलना होता है कि ज़्यादा वो मूव ना करें क्योंकि हमारा ये फाइनल प्रोडक्ट लग रहा है। एंड्स तक बिल्कुल अच्छे से लगाना है।
जब भी आप सेल्फ काम करें वो तब आप इसी तरह से काम करना है आपने। वैसे आप किसी की हेल्प भी ले सकते हो, लेकिन अगर हेल्प नहीं लेना है, सेल्फ काम करना है तो सेम टू सेम ऐसे ही काम करना है आपने। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सक करिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं किसी भी चीज़ के बारे में। न्यूट्रलाइज़र हमारा कंप्लीट हो गया है, हम इसको 15 मिनट रखेंगे। अब हम वॉश कर रहे हैं न्यूट्रलाइज़र जो हमने एप्लीकेशन किया था अभी। 15-20 मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है न्यूट्रलाइज़र को आपने। और वॉश करते टाइम अच्छे से वॉश करना है, मल्सीफाई करके ना अच्छे से, बढ़िया तरीके से।